नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में कुछ लोग सफेद फिटकरी का उपयोग आफटर शेव के रूप में भी करते हैं और कुछ लोग इसका उपयोग पानी को साफ करने के लिए भी करते हैं आयूरवेड के अनुसार फिटकरी से 23 प्रकार की समस्याएं दूर की जा सकती हैं और आज के इस पैकेज में हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि छोटी सी फिटकरी आपके कितने काम आ सकती है यदि आपको कभी चोट लग जाती है और इसमें से खून आ जाता है तो आप अपने घाव को फिटकरी के पानी से धोलें इससे आपके घाव से खून आना बंद हो जाएगा फिटकरी को आप महीन पीस कर भी अपने घाव पर लगा सकते हैं यदि आपके चहरे पर जुर्या आ गई हैं तो आपके लिए फिटकरी का पानी बहुत उपयोगी रहेगा इसके लिए आप फिटकरी के बड़े से टुकडे को गीला करके अपने चहरे पर हलके से मलें और कुछ समय बाद अपने चेहरे को साफ पानी से धोलें इस से आपके चेहरे पर जुर्या नहीं आएंगी यदि आपको पसीना अधेक आता है और आपके शरीर से पसीने की बदबू आती है तो फिटकरी आपके लिए बहुत उपयोगी होती है इस समस्या को दूर करने के लिए आप फिटकरी का महीन चूरन बना लें और नहाने से थोड़ा पहले फिटकरी चूरन अपने नहाने के पानी में मिलाएं इससे आपके पसीने की समस्या दूर हो जाएगी यदि आपके मूँ में बदबू आती है या आपके दाथ में दर्ध है तो फिटकरी आपके लिए बहुत उपयोगी है असल में फिटकरी एक नाचरल माउथ वाश है और दाथ दर्ध में इससे गारगल करना बहुत लाबदायक होता है यूरिन इंफेक्शन होने पर फिटकरी का उपयोग बहुत लाबदायक रहता है नियमित रूप से फिटकरी के पानी से अपने प्राइविट पार्ट की सफाई करने से यूरिन इंफेक्शन की समस्या को दूर किया जा सकता है इस प्रकार से फिटकरी का उप्योग urine infection में भी किया जाता है यदि किसी को भी दमा की शिकायत है तो फिटकरी आपके लिए बहुत लाबदायक है इसके महीन चूरण को शहद के साथ चाटने से आपकी दमा और खासी की समस्या दूर हो जाती है जैसा कि आप जानते हैं कि फिटकरी में antibacterial गुण पाय जाते हैं तो असल में जब इसका उप्योग आप अपने बालों में करते हैं तो इससे आपके सर की सारी गंदगी निकल जाती है और आपके बाल भी soft और सुन्दर हो जाते हैं तो दोस्तों देखा आपने मामूली सी फिटकरी के कितने नायाब फायदे हैं तो आज से ही फिटकरी को अपनी अलग-अलग समस्याओं के लिए इस्तमाल करना शुरू कर दीजिए सब्सक्राइब करें इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू फोर लेटेस्ट हेल्थ टिप्स विडियो अगर आपको हमारे विडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर जरूर करें